गुड मॉर्निंग, आप सभी का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में BPAS 186 समय एवं तनाव प्रबंधन स्टेट एंड टाइम मैनेजमेंट के हमारा जो रहेगा आज का चैप्टर नंबर नाइन रहेगा, या आप इन्हें कह सकते हैं हमारा जो रहेगा आज हम यूनिट नंबर जो हमारा नाइन रहेगा, इसके हम इसकी क्लास को हम करेंगे और इसमें जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स रहेंगे, कौन से, इसमें जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स रहेंगे और जो पूरे सभी को मैं बताऊंगा। देखिए यहाँ पर अगर आप देख रहे होंगे तो लिखा होगा समय प्रबंधन दृष्टिकोण और तकनीकी। इसमें से हमारा दो पॉइंट रहेगा जो एग्जाम में कई बार आता है, समय प्रबंधन के दृष्टिकोणों को बताइए। एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आएगा, समय प्रबंधन के दृष्टिकोण कौन कौन से हैं, उन दृष्टिकोणों को बताइए। इसमें जो आपको क्वेश्चन आएंगे वैसे पचास नंबर का एग्जाम होगा, ठीक है, तो इसमें दस नंबर का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। इसमें जैसे दूसरा है समय प्रबंधन की तकनीकी, यानी भैया टाइम मैनेजमेंट करने के लिए हम कौन-कौन से तरीके अपना सकते हैं, यानी तकनीकी का मतलब होता है भैया तरीके, यानी समय प्रबंधन के लिए कौन-कौन सा दृष्टिकोण है, यानी कौन-कौन सी अप्रोच है, कौन-कौन से दृष्टिकोण, यानी थिंकरों की दृष्टिकोण होता है भैया समय प्रबंधन ऐसा कर लो, ये थिंकर के अकॉर्डिंग है, ठीक है, जो चिंतक होते हैं जिन्हें बोलते हैं। दूसरा नाइन पॉइंट थ्री जो है समय प्रबंधन की तकनीकी, यानी भैया हम टाइम मैनेजमेंट करने के लिए कौन-कौन सी तकनीकी अपने, एक व्यक्तिगत समय प्रबंधन हो, चाहे आप कहीं पर नौकरी चाकरी करते हो किसी कंपनी या किसी संस्थान में समय प्रबंधन की बात की जा रही हो। तो चलिए इस क्लास को हम शुरू करते हैं। तो आप सभी का स्वागत मैं करता हूं आज की क्लास में। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी जा करके सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। देख चलिए स्टार्ट करता हूँ, तब तक आप सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिएगा यहाँ पर हम देखते हैं सबसे पहले क्या है समय प्रबंधन का दृष्टिकोण। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, समय प्रबंधन के दृष्टिकोण। एक दृष्टिकोण किसी विशेष विषय या विषय की शाखा का विश्लेषण करते हैं। जो दृष्टिकोण होते हैं वह किसी विषय या किसी विशेष शाखा, यानी भाई जो दृष्टिकोण होता है वह किसी विशेष चीज के बारे में बताते हैं जिसे देखा या समझा जा सकते हैं। यानी दृष्टिकोण को हम लागू भी कर सकते हैं, देख भी सकते हैं, उसको समझ भी सकते हैं और फिर यथारूप में उसको सम, समझा भी जा सकता है। यानी जो दृष्टिकोण होते हैं उसको हम समझ भी सकते हैं, लागू भी कर सकते हैं, दूसरों को भी हम समझा सकते हैं। यह एक प्रणाली है, उप प्रणाली या प्रक्रिया को उसके सरोकारों में तकनीकी निर्माण, कार्य प्रणाली और निष्कर्ष से दृष्टिकोण से देखने का तरीका। या जो दृष्टिकोण होते हो क्या भैया, एक प्रणाली है, उप प्रणाली है, एक प्रक्रिया होती है जिसके जरिए क्या होता है, हम किसी निष्कर्ष या किसी कार्य प्रणाली को हमें देखने का तरीका को हम क्या बोलते हैं, हमारा दृष्टिकोण होता है। यह एक सिद्धांत से अलग होता है, यानी जो दृष्टिकोण होता है वह सिद्धांत से बिल्कुल अलग होता है, जो उसके निर्माण कार्य प्रणाली में अधिक कठोर होते हैं। यानी अगर हम बात करें जो निर्माण और कार्य प्रणाली से अधिक कठोर कौन होते हैं, दृष्टिकोण होता है। और गहन अनुभव जन शोध के माध्यम बनता है, यानी जो दृष्टिकोण होते हैं वह गहन शोध का है, क्योंकि इसको जो थिंकर होते हैं वो देते हैं दृष्टिकोण, जो अप्रोच देते हैं, ठीक है। प्राकृतिक विज्ञान में सामान्य सिद्धांत होते हैं, जबकि सामाजिक मनोविज्ञान में सामान्यतः दृष्टिकोण अधिक होते हैं। देखो नेचुरल साइंस जो है उसमें क्या होगा भैया, उसमें सिद्धांत होंगे, नियम होंगे, लेकिन जो सामाजिक मनोविज्ञान होगा उसमें दृष्टिकोण होगा, जहाँ पर थिंकर लोग आ जाएंगे, जहाँ पर रिसर्च करने वाले लोग आएंगे, वो अपना दृष्टिकोण देगा, भैया हमने ऐसे खोज की थी, इसका ऐसे होगा। आपने देखा होगा ना, सबका अलग अलग लॉ होता है, सबका अलग अलग कानून होता है, जितने भी थिंकर होते हैं उसी को हम बोलते हैं दृष्टिकोण। भैया जैसे मैं बता रहा हूँ इग्नू की पढ़ाई ऐसे करना है, दूसरा मास्टर बताएगा तुमको इग्नू को पढ़ाई ऐसे करना है, तीसरा बताएगा भैया तुमको इग्नू को पढ़ाई ऐसे करना है। तो जो दृष्टिकोण होते हैं वह भैया अलग अलग जो थिंकर होता है सबके अलग अलग होते हैं, क्योंकि उनका अपना देखने का तरीका। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं, आप कोई दूसरी क्लास पढ़ेंगे तो शायद वो आपको दूसरी तरीके से बता सकता है या थोड़ा दूसरी तरीके से उसमें कुछ चीज़ें मिक्स करके या ऐड करके पढ़ा सकते हैं। तो वही तरीका है मेरे पढ़ाने के तरीके में, दूसरे पढ़ाने के तरीके में, भैया तीसरे पर्सन के पढ़ाने के तरीके में जो अंतर रहेगा वो आपको सेम दिखाई देगा, वो उसमें अंतर दिखेगा। ठीक है, ठीक है। समय प्रबंधन के क्षेत्र में कोई सिद्धांत अच्छी तरीके से निर्मित दृष्टिकोण है, यानी अगर समय प्रबंधन की अगर हम बात करें तो उसमें ऐसा कोई सिद्धांत नहीं जो बहुत ज़्यादा बात करें जिसे बहुत ज़्यादा निर्मित किया गया है या जिसे बहुत ज़्यादा लागू किया जाता है। इसीलिए इस इकाई में हम समय प्रबंधन समय प्रबंधन के विश्लेषण के लिए हम विभिन्न दृष्टिकोणों को व्यापक रूप से वर्गीकृत करने का, यानी यहाँ पर इस चैप्टर में हम क्या देखेंगे, समय प्रबंधन के जिस, जो, जो, जो दृष्टिकोण है उनको वर्गी वर्गीकृत का मतलब होता है उनको अलग-अलग भागों में बांटने की हम यहाँ पर कोशिश करेंगे, प्रयास किया जाएगा। निम्नलिखित में से वर्णन के माध्यम से बड़े पैमाने पर संगठन से, बड़े पैमाने पर अगर देखें तो जो समय प्रबंधन के दृष्टिकोण है उसमें संगठन पर ज़्यादा है, व्यक्तिगत समय प्रबंधन के जो दृष्टिकोण है वो कम होते हैं, क्योंकि समय प्रबंधन जो है वो ज़्यादातर एक पार्ट माना जाता है भैया, कंपनी वंपनी का पार्ट माना जाता है, फैक्ट्री वैक्ट्री का पार्ट माना जाता है, कोई संस्थान है कोई सरकारी, वहाँ पर लोग टाइम को वहाँ भैया बताया जाता है कि तुम ऐसे काम करो, तुम ऐसे काम करो, तुम्हारा काम, मान लो कोई तुम कंपनी में काम करते हो, ठीक है, तुम कंपनी में काम करते हो, कंपनी वाला तुमको बताएगा लल्ला ऐसे काम करना है, बच्चा ऐसे काम करना है, ऐसा नहीं करना है रहा, ऐसे करोगे तो तुमको समय ज़्यादा लगेगा और हमारा पार्ट बन नहीं पाएगा, हमारे कस्टमर के डिलीवरी जाना है, यानी उसको प्रोडक्ट देना है। यानी कंपनी फैक्ट्री संस्थान जो होते हैं या काम को फटाफट कैसे कर लिया जाए, इसको बहुत टेक्निक लगाते हैं, बहुत तरीके अपनाते हैं। यानी अगर बोलोगे तो क्या होता है भैया, समय प्रबंधन दृष्टिकोण के व्यापक रूप से वर्गीकृत करने का प्रयास किया गया है, जिसके माध्यम से बड़े पैमाने पर संगठन से समय, यानी यानी संगठन वंगठन वाले दृष्टिकोण ज़्यादा अपनाते हैं, क्योंकि फटाफट काम कर लें। ठीक है, आगे देखिए, केवल कुछ ही स्थानों पर ही व्यक्तियों के निजी जीवन का, यानी इसमें अगर बात करें जो निजी जीवन है या कह सकते हैं कि व्यक्तिगत जो दृष्टिकोण है समय प्रबंधन के, वो कुछ ही स्थानों पर इनका यूज किया गया है। ज़्यादातर जो दृष्टिकोण, ज़्यादातर जो अप्रोचेज होती हैं वह संगठनों पर या कंपनी फैक्ट्री या कह सकते हैं सरकारी गैर सरकारी जो संस्थान होते हैं, यहाँ पर समय प्रबंध दृष्टिकोणों को ज्यादा लागू किया जा रहा है। ठीक है, आगे देखिए, सबसे पहले हमारा है दक्षता दृष्टिकोण। भैया दक्षता का मतलब क्या होता है, उपलब्ध संसाधनों की अधिक से अधिक लाभ उठा लेना। दक्षता में भैया जो मैं काम कर रहा हूं ना, उसको काम करने में बहुत स्किल्ड हो जाऊं, ठीक है, दक्षता, दक्ष होना यानी स्किल्ड हो जाना। ठीक है, दक्षता का अर्थ होता है जो हमारे पास संसाधन है। जैसे मैं कोई काम कर रहा हूँ तो मेरे पास भैया जितना भी चीज़ है बनाने का या सीखने का, उसी में मैं एक्सपर्ट हो जाऊं और काम को फटाफट कर लूं, इसी को बोलते हैं दक्षता सिद्धांत। ठीक है, यह धारणा समय प्रबंधन पर भी लागू होती है। इस संदर्भ में निम्नलिखित सरोकार महत्वपूर्ण होते हैं। कौन कौन से भैया? सुव्यवस्थित प्रबंधन प्रणाली, समय को तर्क संगत उपयोग। अगर सुव्यवस्थित, अगर आपकी जो समय प्रबंधन प्रणाली है अगर वह सही है और अच्छी है तो आपको क्या तर्क संगत बनाएगी, समय का आप अच्छे से यूज करेंगे, समय की बर्बादी के लिए बहुत कम गुंजाइश रहेगी और ऐसे संग, ऐसे ऐसे में संगठन में समय बचाने वाले समझदारी से काम लेंगे। अगर आपके पास अच्छी प्रणाली रहेगी, सुव्यवस्थित प्रणाली रहेगी, तो आपको आप तर्क संगत रहेंगे और आपका समय भैया खराब नहीं गया। यानी आपके पास जो प्रणाली है वह समय को तर्कसंगत उपयोग करने वाली भैया टेक्निक, यानी आपके यहाँ पर जो मशीन वशीन यूज किया जा रहा है उससे समय कम लगे, समय जल्दी बने, जो काम किया जा रहा है उसे, इससे क्या होगा कि हमारा जो समझदारी से काम लिया जाएगा और हमारा समय भैया कम खराब होगा। संगठनात्मक कामकाज के लिए नियोजित प्रक्रिया को सरल बनाया गया। यानी संगठन में जो काम करते हैं, अब किसी कंपनी में जाऊं काम करने के लिए ना, तुमको काम तुम तुम्हारे लिए काम आसान बना जाएगा। अगर तुम बोलोगे तो भाई सर मैं ढंग से काम नहीं कर पा रहा हूँ, जैसे तुम मान लो कंपनी में लग गए, सी, तुम काम तुम्हें काम बताइए भैया कि तुमको ये करना है, मशीन वह चलाना है, मशीन चलाना है, लेकिन अगर तुम मशीन नहीं चला पाओगे ना, अपने सीनियर से बताओगे मैं मशीन नहीं चला पा रहा हूँ, तो क्या तुमको कई सारे टेक्निक, बेटा ऐसा चला लो, बेटा ऐसा चला लो, बेटा ऐसा चला लो, या ऐसे कर लो, हाथ ऐसे चला लो। ये क्या होता है संगठन में जो काम काज में होता है उसमें प्रक्रिया को सरल बनाने का काम। हर समय कंपनियां क्या करती हैं, उसको कर्मचारी से पूछती भैया किसी काम को जो तुम कर रहे हो इससे भी आसानी तरीके से इसको किया जा सकता कि नहीं किया। यानी कंपनी जो संगठन है वह काम को सरल बनाने के लिए हमेशा प्रयास करता है। ईमेल भेजते हैं, तुरंत जवाब दिया जाता है और फोन का समय, फोन का उपयोग समय बचाने के लिए उपकरण, यानी वहाँ पर अगर भैया काम जल्दी हो जाए या कोई वहाँ पर बातचीत है या वहाँ पर कोई राय मशवरा किया जाएगा संगठन में, तो वहाँ पर फोन से बात से, अरे कंपनियों में क्या होता है, एक विभाग दूसरे विभाग पे मेल पे बात करता है, भाई मेरे आमने सामने खड़े रहेंगे तो आमने सामने कोई बात नहीं बोलेंगे, तुरंत मेल पे मेल पे एक डिपार्टमेंट से दूसरे में, यानी ये क्या है, सब समय बचत ही करते हैं। यानी कंपनियों में जो हम आ, किसी काम को आसानी से कर लें इसलिए कर लें ताकि हमारा समय कम खराब हो, ये भी समय प्रबंधन दृष्टिकोण है। आगे देखिएगा, आगे देखिए नेक्स्ट क्या है, उत्पादकता बढ़ाने के लिए प्रौद्योगिकी का बेहतर उपयोग। जो कंप जो उत्पादकता यानी प्रोडक्शन भैया ज़्यादा हो उसके लिए हमें नई नई तकनीकी का भी यूज किया जाता है। समय बचाने के लिए प्रौद्योगिकी का कुशलतम, यानी समय बचाने के लिए जो टेक्निक है उसका बहुत ज़्यादा यूज किया जाएगा। नेक्स्ट रहेगा कार्य सक्षम कर्मियों को सौंपे जाते हैं निगरानी और पर्यवेक्षक के माध्यम से उच्च। देखो काम भैया उसी कर्मचारी को दिया जाएगा कंपनी में समय बचाने के लिए या टाइम को मैनेजमेंट करने के लिए जो सक्षम है, जो स्किल्ड वर्कर है, ठीक है। जहां भी आवश्यक हो बाहर के लोगों से सेवा ली जाती है। यह नियमित अधिकारियों का समय बचाता है जिसका उपयोग अधिक महत्वपूर्ण। देखो अगर कोई ऐसा काम है जो बहुत महत्वपूर्ण है, बाहर के लोगों को बुलाकर भी काम करवा लिया जाता है और अपने जो अधिकारी होते हैं, जो लोग होंगे, उनका समय भी बचाने का प्रयास किया जाता है। देखो नेक्स्ट रहेगा, कार्यालय में साफ सफाई होती है, टेबल साफ होती है, टेबल, अ, टेबल दर, दराज बिखरा हुआ नहीं, यानी कम, कंपनी की अगर बात करें तो वहाँ पर अगर कोई काम होगा सब चीज़ सुव्यवस्थित रखते हैं। मान लो तुमको टेबल पे तुम सामान को बिखराओगे, कोई चीज़ काम करना होगा, कोई चीज़ ढूंढते ही रह जाओगे, समय खराब होगा। यानी कंपनी जो फैक्ट्री है वहाँ पर जो टेबल होती है वो बिल्कुल सुव्यवस्थित होती है, ताकि अगर हम कोई काम करें तो हमें तुरंत ही कोई चीज़ अगर ढूंढनी हो तो तुरंत मिल जाए भैया, ठीक है। आगे देखिए, अधिकारी बैठकें अच्छी तरीके से आयोजित की जाती हैं, बैठकों की अच्छी तरीके से तैयारी। अगर कम, अगर क्या देखो, अगर, अ, संगठन में कोई बैठक की जाती है, कोई फंक्शन किया जाता है तो उसकी पहले से तैयारी की जाती है ताकि हमारा समय कम खराब हो। कर्मियों में क्षमता निर्माण को सुविधाजनक बनाने के लिए समय समय पर कर्मचारियों को देखो, अ, जो कंपनी में जो कर्मचारी हैं उनमें क्या किया जाए, वो सुविधाजनक यानी वो क्षमता निर्माण यानी क्र-, जो कंपनी में एम्प्लॉय है उनमें स्किल्ड, उनको स्किल्ड बनाने के लिए उनको समय समय पर ट्रेनिंग दी जाती है ताकि वह दक्ष हो सकें, ताकि वह स्किल्ड हो सकें और जो काम कर रहे हैं उसको फटाफट काम कर लें, यानी उनका टाइम मैनेजमेंट हो, यानी समय प्रबंधन उसके, यानी समय प्रबंधन को सिखाने के लिए, जल्दी काम करने के लिए, फटाफट काम करने के लिए उनके समय समय पर उनको भैया प्रशिक्षण का मतलब होता है उनको ट्रेनिंग दिया जाता है, ठीक है। आगे देखिएगा, नेक्स्ट जो रहेगा क्या रहेगा, प्रबंधक सूचना प्रणाली के तर्कसंगत से नियोजित क्रियान्वयन किया जाता है ताकि कोई सूचना, देखो, अ, समय प्रबंधन के लिए क्या किया जाता है, जो सूचनाएं होती हैं वो उसे सब लोगों तक पहुंचाया जाता है ताकि सबको पता चले। सभी कार्य समय पर किए जाते हैं, बहुत कम, यानी, अ, कहते हैं कि, अ, जो सभी कार्य होते हैं उसको टाइम पर किया जाता है, कोई काम देरी से नहीं होता है। समय पाबंदी की संगठन में समय समय पर संस्कृति, यानी समय पाबंदी यानी टाइम के लिए पंचुअल रहो, यानी पंचुअलिटी भैया काम के लिए आप बिल्कुल समय से करो, इसके लिए वहां पर एक, अ, संस्कृति का हिस्सा है। लोग कार्यताल के सिद्धांत के अनुसार काम करते हैं जिसके तहत विभिन्न श्रेणियों के, अ, काम दिन के सबसे, यानी जो काम किए जाते हैं वह कार्यतल के अनुसार, यानी जो काम सबसे जरूरी है उसको पहले किया जाएगा, जो बाद में है उसको बाद में, इस प्रकार से काम को किया जाता है। अगला जो है, समय के सर्वोत्तम उपयोग को सुनिश्चित करने के लिए समय का हिसाब विभिन्न उपकरण के रूप में, यानी समय का अच्छी तरीके से यूज हो, इसके लिए क्या किया जाता है, पूरी सारणी बनाई जाती है, पूरी टेबल बनाई जाती है, कैसे काम किया जाएगा, कब काम किया जाएगा, इसके लिए पूरा समय निर्धारित किया जाता है। मितिवित्तीय दक्षता दृष्टिकोण का एक स्वाभाविक, यानी वहां पर मितिवित्तीय जो दृष्टिकोण होता है उसका एक स्वाभाविक परिणाम निकलता है।
नेक्स्ट क्या रहेगा देखो, संगठनात् संगठनात्मक कामकाज में धूर्तपन, यात्रा प्रबंधन, डायरी का रखरखाव, प्रबंधन लेखन जैसे उपयोगी तकनीकें। यानी कंपनी में क्या होता है भैया, संगठन में क्या होता है कि हर काम को करने के लिए क्या किया जाता है, डायरी रखी जाती है या लिखा जाता है ताकि हम टाइम को मैनेजमेंट, यानी कोई भी काम करने में कितना समय लग रहा है कितना नहीं लग रहा उसको पूरा लिखा पढ़ी के जाती है ताकि उसको समय प्रबंधन किया जाए। अगला है प्रभावशीलता दृष्टिकोण। ये सारे दृष्टिकोण है, ठीक है, बहुत आसान है, कोई मुश्किल नहीं है, ठीक है। देखो प्रभावशीलता, यह उपागम मुख्य रूप से लक्ष्य प्रबंधन की प्रक्रिया से संबंधित है। यह दृष्टिकोण इस प्रकार से है। देखो प्रभावशीलता दृष्टिकोण में पहले क्या, संगठन की दृष्टि और मिशन स्पष्ट रूप से, यानी जो कोई भी संगठन होगा ना उसका मिशन क्या भैया, उसका उद्देश्य क्या है, वो पूरी तरह से क्या होता है, परिभाषित होता है। उसकी पृष्ठभूमि में संगठन के लक्ष्य तैयार किए जाते हैं। ये लक्ष्य संगठन के लिए महत्वपूर्ण खंड से संबंधित होते हैं जो दीर्घकालिक म, म, या माध्यमिक या अल्पावधि तक हो सकते हैं। यानी कोई भी संगठन जो होगा वह अपने उद्देश्यों को बताएगा, अपने उद्देश्यों को स्पष्ट करेगा और जो उद्देश्य बनते हैं वो दीर्घकालिक या अल्पकालिक या मध्यकालिक आधार पर उनको तैयार किया जाता है। लॉन्ग टर्म वाले, शॉर्ट टर्म वाले, कम टाइम वाले, इस प्रकार से रखते हैं। समय समय पर विभिन्न उद्देश्यों और कार्यों की प्राथमिकता थे। समय समय पर जो भी उद्देश्य बने हैं उनकी प्राथमिकता के अनुसार उनकी क्या क्या किया जाता है, उनको देखा जाता है कि उद्देश्य हमारे पूरे हो रहे हैं कि नहीं पूरे हो रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट, स्मार्ट पर ध्यान केंद्रित होता है, अर्थात विशिष्ट, मापने योग्य, प्राप्त करने, यथार्थवादी और समयबद्ध लक्ष्यों को, यानी स्मार्ट पर, यानी हम समय को, यानी हमारे जो उद्देश्य हम उसको प्राप्त कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं, उनको मापा जाता है, उनको देखा जाता है कि वो हमारे जो काम हमने निर्धारित किया वो सही समय पर हो रहा है कि नहीं हो रहा है। नेक्स्ट देखिए, योजना निर्माण, योजना क्रियान्वयन, योजना मूल्यांकन और वैज्ञानिक, यानी योजना का कैसे निर्माण करना है, योजना को कैसे लागू करना है, योजना का कैसे भैया मूल्यांकन करना है कि सही है गलत है, इसके लिए वैज्ञानिक तरीकों पर जोर दिया जाएगा। लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए संगठन में विभिन्न पदाधिकारियों को, यानी संगठन के जो लक्ष्य हैं, ठीक है, संगठन के जो लक्ष्य हैं उन लक्ष्यों को प्राप्ति के लिए जो विभिन्न पदाधिकारी हैं उनके द्वारा सेवाएं ली जाती हैं। अगला जो विभिन्न लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए समय, कोई भी अगर काम हो रहा संगठन में उसके लिए क्या होगी, समय सीमा निर्धारित होगी, यानी वहां पर टाइम को फिक्स किया जाएगा, ठीक है, वहां पर हम क्या करते हैं, टाइम को फिक्स करते हैं। गतिविधियों की बजाय परिणाम पर, यानी गतिविधियां भैया के बजाय परिणाम पर, यानी रिजल्ट पर ज़्यादा जोर दिया जाता है। अगला, नीति और निर, निर्णय संगठन के लिए मिशन, यानी जो नीतियां होती हैं इसलिए बनाई जाती हैं ताकि संगठन के जो उद्देश्य हैं उनको पूरा किया जा सके, ठीक है। अगला देखिएगा, अगला जो यहाँ पर नेक्स्ट लिखा गया है यहाँ पर देखिए, ठीक है, संगठन व उसके विभिन्न विभागों और व्यक्तिगत कर्मियों द्वारा दैनिक दायर, देखो संगठन के जो विभिन्न विभाग हैं, जो कर्मचारी हैं, उनके द्वारा डेली काम को तैयार किया जाता है, भैया कौन सा काम करना है, कब करना है, कैसे करना है, कितना टाइम लगेगा, इसके लिए डेली कार्यसूची तैयार की जाती है, यानी डेली एक डायरी में लिखा जाता है, ठीक है। अगला जो कार्य संस्कृति सकारात्मक होते हैं, लोग अपने कर्तव्य, यानी जो व्यक्ति होता है जो कंपनी में काम करते हैं जो लोग ना, वो अपने कर्तव्य जो होते हैं उनके जो उसके अनुसार ही वो लोग काम करते हैं, ठीक है। अगला देखो, दृढ़ समय प्रबंधन सिद्धांत को लागू पालन करने के लिए संगठन में दक्षता और प्रभाव, यानी भैया जो समय प्रबंधन है उसको अच्छी तरह से लागू करने के लिए संगठन में जो लोग हैं उनमें दक्षता होनी चाहिए भैया, उनमें स्किल्ड होनी चाहिए और उनमें प्रभावशीलता अच्छे से वो काम करें, इसके लिए तर्कसंगत रूप से उन्हें एकीकृत यानी एक प्रकार से उन्हें रखना चाहिए। अगला जो हमारा सिद्धांत रहेगा उत्कृष्टता। क्या अगला हमारा सिद्धांत? उत्कृष्टता सिद्धांत। उचित समय प्रबंधन डिजाइन को अपने आ, अपनाने वाली प्रणाली है। निम्नलिखित स्पष्ट विशेषताएं दृष्टिगोचर हैं। अस्सी बीस सिद्धांत का पालन किया जाता है, जहां जहां कम से कम बीस प्रतिशत समय अधिक मूल्यवान हो महत्वपूर्ण गतिविधियों के लिए, शेष अस्सी प्रतिशत का उपयोग नियमित गतिविधियों, यानी अस्सी बीस सिद्धांत का उपयोग किया जाता है। यहाँ पर अस्सी बीस का मतलब क्या होता है कि हम लोग समय प्रबंधन के ज़्यादा दृष्टिकोण को अपने भैया काम को जल्दी कर लें, लेकिन काम में समय को सिर्फ बीस परसेंट ही देखा जाता है या रखा जाता है। नवाचार या रचनात्मक, यानी नए नए काम और रचनात्मक कार्यों को काम करने पर ज़्यादा जोर दिया जाता है। संगठन के सभी क्षेत्रों में कुल गुणांक प्रबंधन प्रथाओं को व्यवस्थित, यानी संगठन जो हमारा है वहाँ पर अगर कोई भी काम हो रहा, उनका जो गुणात्मक होगा, उनमें जो प्रथाएं थी उनको व्यवस्थित रूप से किया जाएगा। अगला रहेगा संगठन में सभी उप प्रणालियों के उद्देश्य को कामकाज और संचालन में, यानी संगठन में जितनी भी प्रणाली हैं, जो भी कामकाज हैं, उनको अच्छे तरीके से करने के लिए क्या किया जाता है, सुनिश्चित किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, भविष्य की योजना के लिए रचनात्मक सोच, यानी भैया आगे क्या काम करना है, फ्यूचर में क्या काम करना है, उसके लिए हमें अच्छी सोच यानी रचनात्मक सोच, मजबूत संगठन के लिए हमें प्रतिबिंबी आत्मरक्ष आत्मनिरीक्षण और शांत समय की प्रतिक्रियाओं को, यानी शांत, यानी देखो टाइम समय पर काम हो, अच्छे से काम हो, इसके लिए हमें क्या संगठन में क्या शांति का माहौल, सद्भावना का माहौल और एक बेहतर और एक अच्छा एनवायरनमेंट बनाना पड़ेगा। यह दृष्टिकोण बेहतरीन संगठन के बेहतरीन संगठन से सामान्यतः अलग होते हैं। समकालीन प्रतिस्पर्धी समय में उच्च प्रदर्शन प्राप्त करने के लिए, यानी कोई भी संगठन उच्च प्रदर्शन प्राप्त करने के लिए इन सारे तरीकों को अपना सकता है। ठीक है, यही रहेगा। अगला जो हमारा रहेगा, ध्यान से देखिएगा, संतुलित दृष्टिकोण क्या होता है। ठीक है, यह यह दृष्टिकोण व्यक्तियों के समय प्रबंधन की शैलियों की, ये देखो ये जो प्रबंधन है ये व्यक्ति की, अभी तक हमने जितने पढ़ा वो संगठन के तौर पर, यानी जो हमारे संगठन है, सरकारी और गैर सरकारी जो कंपनी है, उनके अनुसार उनमें कैसे समय प्रबंधन करना है उनको बताता। अब हम क्या करेंगे, व्यक्तिगत समय प्रबंधन को देखेंगे। इसमें क्या है, संतुलित दृष्टिकोण है। व्यक्तियों को अपने शारीरिक स्वास्थ्य के लिए समय निकालना चाहिए, उन्हें घर पर या कार्यस्थल पर उद्देश्य जीवन के लिए उचित ऊर्जा मिल सके। पैदल चलना, योग, व्यायाम, शारीरिक, देखो भैया व्यक्तियों को क्या करना चाहिए, व्यायाम करनी चाहिए, डेली एक्सरसाइज करनी चाहिए, अच्छा खाना खाना चाहिए, ताकि उनमें ऊर्जा बनी रहे, एनर्जी बनी रहे। अगर वो कोई काम करें तो अच्छी तरीके से कर सकें। ठीक है, नेक्स्ट रहेगा श्वसन नियंत्रण, यानी प्राणायाम व्यायाम के लिए दैनिक आधार पर समय। यानी भैया जो व्यक्ति है, हमें, हम लोगों को क्या करना चाहिए, डेली व्यायाम करना चाहिए, डेली प्राणायाम करने, यानी हमें डेली एक्सरसाइज करनी चाहिए। अगर कोई जिम उम जाता है, इस प्रकार की क्रियाकलापों करें ताकि हमारा जो शरीर है वह ऊर्जा से भरपूर रहे और किसी काम को हम करें तो जल्दी करें और हमारा सही से समय प्रबंधन हो सके। आगे देखिए, लोगों को अपने जीवन और कार्यों के संदर्भ में, यानी लोगों को अपने जीवन और कार्यों के संदर्भ में अपने ज्ञान और जागरूकता को विकसित करने और पढ़ने का शौक होना चाहिए। यानी लोगों को अपने जीवन को ज्ञान और जागरूकता के लिए नई नई चीज़ों को पढ़ने का शौक होना चाहिए। जैसे हम नई नई चीज़ें पढ़ेंगे तो हमें जागरूकता बढ़ेगी। इसको सकारात्मक और पढ़, जो सकारात्मक चीज़ें हम पढ़ेंगे तो हमारा जीवन क्या रहेगा, एक सकारात्मक, सुंदर और हमेशा खुश रहेंगे और किसी भी काम को हम अच्छे से करेंगे और टाइम मैनेजमेंट भी कर लेंगे हम अगर खुश रहेंगे। ठीक है, आगे देखिएगा क्या रहेगा। जैसे यहाँ पर दिया, ध्यान और प्रार्थना एक संतुलित व्यक्ति के लिए सकारात्मक है। यानी हमें क्या करना चाहिए, अगर आप किसी भी देवी देवता को मानते हैं, हमें ध्यान करना चाहिए, प्रार्थना करनी चाहिए, पूजा पाठ, अगर आप मंदिर मस्जिद गुरुद्वारे जहाँ पर भी आप जाते हैं वहाँ पर जाना चाहिए। इससे क्या होती है, हम हमारे अंदर में पॉजिटिव जो एनर्जी होती है वो भरती है और हम किसी भी काम को करने में प्रफुल्लित महसूस करते हैं और हमारा टाइम भी मैनेजमेंट होगा, हम खुश भी रहेंगे और हमारा समय से काम भी हो जाएगा। यानी आप अपने धार्मिक, क्या कह सकता हूँ कि आप जो पूजा स्थल करते हैं, ध्यान करते हैं, उन चीज़ों को करना चाहिए। इससे हमारे अंदर में पॉजिटिव या सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और सकारात्मक ऊर्जा का जो हमारे अंदर में भैया संचार होगा वह हमारे लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होगा समय प्रबंधन के लिए। ठीक है, आगे देखिए पेशेवर, देखो यहाँ पर क्या दिया गया, ठीक है, यहाँ पर देखिएगा नेक्स्ट क्या है, पेशेवर द्वारा परिवार को गुणवत्तापूर्ण समय। देखो, अगर आप नौकरी चाकरी करते हो ना भैया, अपने समय को, अपने परिवार को समय देना चाहिए। ठीक है, इसके लिए टाइम मैनेजमेंट करो। बोल रहे हैं पारिवारिक सुख संगठनात्मक सुख पर सकारात्मक प्रभाव डालता है। अवकाश समय को अच्छी तरीके से नियोजित, यानी मान लो कि भैया आप अगर नौकरी चाकरी करते हो तो अपने परिवार वालों को, फैमिली वालों को समय दो। ठीक है, ये नहीं लड़ते रहो, बीवी को अगर समय नहीं दोगे बीवी भाग जाएगी, वही मैंने कई बार बताया है आपको। ठीक है, इसलिए मैं बोलता हूँ कि भैया जो नौकरी चाकरी करते हैं वो अपने परिवार को, बीवी को, बच्चे को, माता को, पिता को समय दें। पारिवारिक जो सुख होता है, अगर संगठन में आपकी नौकरी चाकरी अच्छी चलेगी, अच्छे से काम करोगे, सैलरी ग्रोथ होती रहेगी, पैसा आता रहेगा, तो घर वाले खुश रहेंगे। ठीक है, अवकाश अगर आपको कंपनी समय से अवकाश देती है तो उसका यूज करो भैया, मम्मी को घुमाओ, पापा को तीर्थ स्थल पे घुमाओ, बीवी बच्चों की सैर करवाओ, उसको कहीं घुमाओ फिराओ। ये क्या, अगर इस प्रकार की अगर आप गतिविधियां करेंगे तो आपका समय प्रबंधन, साथ ही आप खुश रहेंगे। जब आप खुश रहेंगे तो आप कंपनी में अच्छा कार्य करेंगे। यानी हमें हमेशा हैप्पीनेस रहने, जो व्यक्ति हैप्पीनेस रहेगा ना तो उसको तनाव होगा। अगर किसी व्यक्ति को तनाव नहीं होगा तो वह व्यक्ति क्या करे भैया, सभी कामों को सही समय पर कर लेगा। अगला, व्यक्तिगत और व्यवहारिक जीवन में प्रेरणा और उत्साह का, यानी हमारे जीवन में भैया व्यक्तिगत हमारा जो जीवन है उसमें क्या होना चाहिए, व्यवसायिक जीवन में प्रेरणा, यानी हम अगर कोई व्यवसाय करते हैं तो हमें बहुत सारी प्रेरणा का होना चाहिए और उत्साह का वातावरण होना चाहिए हमारे जहाँ काम करते हैं। लोगों को अपना काम, काम से प्यार करना चाहिए और संतुष्ट, यानी हमें जो अपना काम करे उससे हमें क्या करना चाहिए भैया, प्यार करना चाहिए। देखो जो व्यक्ति अपने काम के प्रति, अपने वर्क के प्रति प्यार करेगा, मोहब्बत करेगा, वह जीवन में हमेशा कामयाब रहेगा, उसका टाइम मैनेजमेंट भी होगा, वह खुश भी रहेगा। आगे देखिए, तनाव को संयम और समझदारी से, यानी तनाव जो होता है उसको हमें समझदारी के साथ उसे कम करना चाहिए, या स्ट्रेस को हम स्वयं कम कर सकते हैं समझदारी के साथ। काम को अत्यधिक बोझा, बोझे से बचना है, यानी काम का जो अत्यधिक ओवरलोडिंग नहीं करनी चाहिए काम में, ठीक है, ओवरलोडिंग बिल्कुल भी खराब है। कार्यस्थल पर लोगों को बर्नआउट से, यानी कार्यस्थल पर लोगों को अतिरिक्त कार्य से या अतिरिक्त कार्य करने से उनको बचना चाहिए, यानी बर्नआउट से हमें बचना चाहिए। देखो नेक्स्ट नेक्स्ट है मित्रता परोसने के लिए समय नहीं, यानी भैया दोस्त वोस्त यार जो हैं उनसे भी दोस्ती जो है उनको भी करने के लिए टाइम निकालना चाहिए, उनको दोस्तों को भी समय देना चाहिए। हाल के शोध में इस बात को रेखांकित किया गया, दोस्ती खुशी और लंबी उम्र के लिए। भैया दोस्त दोस्त लोगों से बात करोगे तो क्या होगी, आपकी जो दोस्ती होगी, जो खुशी होगी वह आपकी बढ़ेगा। देखो दोस्तों दोस्तों से बात करोगे तो हमेशा खुश रहो। देखो काम को आप हमेशा 24 घंटे नहीं कर सकते, साल की 365 दिन नहीं कर सकते, बीच बीच में आपको ब्रेक लेना पड़ेगा। समय को ध्यान दो, परिवार को ध्यान दो, दोस्त को, आप थोड़ा खुश रहोगे। यानी आप, यानी मान लो कि अगर आप पढ़ाई करो, मान लो आप इग्नू की पढ़ाई की तैयारी करो, तो आप दिन के 24 घंटे कमरा बंद करके पढ़ नहीं सकते हो, स्टिक, बल्कि हर चीज़ को आपको मैनेज करके चलना पड़ेगा, तभी आपका काम बेहतर और अच्छी तरीके से होगा। अगला देखिए, समाज के कम विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग की सेवा करने जैसे सामाजिक दायित्व को निभाने के लिए, देखो समाज में जैसे भैया गरीब गरीब आदमी का हेल्प कर दो, गरीब आदमी की थोड़ी मदद कर दो, इस प्रकार से आपको सेवा भाव यानी सामाजिक कार्यों को भी करना चाहिए। ये भी हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इससे भी हमें खुशी होती है, अच्छा लगता है, पॉजिटिव एनर्जी हमारे अंदर में बनती है। भैया लोग आशीर्वाद देंगे, मदद करोगे तो क्या पता आपका टाइम मैनेजमेंट हो और आपका दिन अच्छा चले और आपके सारी चीज़ें जो हैं सुखद हों। ठीक है, आगे जो हमारा रहेगा समय प्रबंधन की तकनीकी। भैया समय प्रबंधन करने के लिए कौन-कौन सी तकनीकी अपनाई जा रही प्रेजेंट टाइम में। तकनीकी का मतलब होता है टेक्निक, ये टाइम, टाइम कम लगे किसी चीज़ को करने में, उसके लिए क्या-क्या किया जा रहा है ये बोल रहे हैं। ठीक है, देखो पहले भैया कार्यसूची बना लो, अगर कोई काम करने जा रहे हो तो उसकी कार्यसूची बना लो, कौन, कब कौन सा काम कैसे करना है, कब करना है, कितनी देर में करना है, उसका एक डायरी में लिख लो, वही बोला जा रहा है। ठीक है, कार्यसूची, किसी काम को करने के लिए समय प्रबंधन की पहली तकनीक है भैया कार्यसूची का निर्माण करना, यानी डायरी में लिख लेना, उसके लिखित उनका पूरा डॉक्यूमेंट बना लो, कब काम कब करना है, कैसे करना है, किस तरह करना है, इसका पूरा लिखित में होना चाहिए। इसी बोले तो सरकार को सभी जिम्मेदारी अधिकारी और निजी उद्यमों को, उद्यमों को प्रबंधक प्रतिदिन कार्य सूची तैयार करता है। अगर आप सरकारी दफ्तर में हो गए या प्राइवेट सेक्टर में हो गए तो वहाँ पर जो आपका सीनियर होगा ना, वो आपको क्या काम करना है क्या नहीं करना, उसको डेली डेली सुबह आप जब जाओगे ना तो आपको बताएगा भैया आज क्या काम करना है, वो बता देंगे। ये कार्य सूची में किसी विशेष दिन के दौरान की जाने सभी महत्वपूर्ण गतिविधियों को नियुक्त स्थान होते हैं। उदाहरण के लिए गतिविधियों के अनुसार निम्नलिखित वर्गीकृत किया जा सकता है। देखो क्या होता है, आप कहीं पर सरकारी में जॉब करोगे, कहीं प्राइवेट में जॉब करोगे, तो वहाँ पर क्या होगा कि आपको एक कार्य सूची हर दिन की रहेगी, हमें कौन सा, हमें कौन कौन सा काम आज करना है, ठीक है। इस साल गतिविधियाँ यानी गतिविधियाँ वो लिखा रहेगा। देखो तत्काल कार्य किए जाने वाले, उसमें ऐसा लिखा भैया कुछ ऐसे काम लिखो कि भैया उन्हें तुरंत सबसे पहले करना है। बैठक में भाग लेना है, यानी कहीं पर बैठक में लेना है या कहीं पर जाना है वो भी लिखा रहेगा। ईमेल भेजना है, ईमेल भेजने का कब भेजना, कितने बजे भेजना, टाइम कितना लेना है। फ़ोन कॉल किए जाने हैं, यानी फ़ोन ऑन करना वो भी लिखा जाएगा। बाहर का दौरा है, अगर कहीं पर आपको बाहर भ्रमण करना है या कोई ऑडिट करके आना, देख करके आना है, उसको भी लिखा रहेगा। घरेलू काम, यानी आपको अगर आपको कोई घरेलू काम करना है तो वो भी लिखा जाएगा। प्रत्येक संगठन की आवश्यकता के आधार पर कार्यों को श्रेणी भी, यानी प्रत्येक जो संगठन होता है उसमें काम करने के लिए अलग-अलग इस आधार पर श्रेणियों में कामों को क्या करते हैं, बांटा जाता है। कार्यसूची का एक अन्य महत्वपूर्ण हिस्सा विशिष्ट समय का उल्लेख होता है, जब दिन के लिए सूची, यानी उनके लिए क्या होगा, टाइम भी लिखा जाएगा, भैया आपको सब कितने बजे कब आना है, कब कितने बजे काम करना है, कब आपको लंच करना है, कब आपको मीटिंग में जाना है, कब आपको बैठक में जाना है, कब आपको बाहर जाना है, कब आपको भोजन पानी के लिए जाना है, ये सारी चीज़ें क्या लिखा जाएगा, ठीक है। देखो जैसे यहाँ लिखा साढ़े नौ बजे ऑफिस पहुँचना है, दस बजे फाइल का निपटाना है, ग्यारह बजे अधिकारियों का मूल्यांकन करना है, बारह बजे बुनियादी ढांचे का निर्माण करना है, एक बजे भैया दोपहर हो जाएगा तो खाना पीना लंच कर लेना है, नहीं तो भूखे में नहीं मरना है, ठीक है। ढाई बजे क्या करना है, वित्तीय अनुभाग के साथ यानी जो फाइनेंस वाले विभाग है उसके साथ बैठक करना है। तीन बज के पंद्रह मिनट पर यानी जो कंपनी में जो आपके प्रोडक्ट खरीदे हैं उनके साथ बैठक करना है। साढ़े तीन पैंतालीस पे क्या करना है, अगर शिकायत समिति के साथ बैठक करना है, अगर कोई किसी को छेड़खानी कर रहा, किसी को काम में दिक्कत है तो शिकायत वहीं तो आएगी। अगर भाई कंपनी फैक्ट्री वैक्ट्री में लोग छोड़ो, कोई कोई किसी को मारा, कोई किसी को पीट रहा, कोई लड़की वड़की छेड़ दे रहा, तो उसकी मीट, शिकायत मीटिंग या हैरेसमेंट एक सेल होती है उनके साथ होता है, ठीक है। आगे देखिए साढ़े चार बजे सचिवालय में बैठना है, छः बजे फाइलों को फिर निपटाना है, साढ़े छः बजे भैया घर के लिए फुट लेना है, निकल लेना है, घर जाना है। तो ये सारे काम क्या होंगे, लिखे रहेंगे भैया हमें कब और कितने बजे कौन सा काम करना है। देखिए आठ बजे रात का खाना खाना है, नौ बजे परिवार के साथ भैया टीवी देखना है, साढ़े नौ बजे सकारात्मक किताबें यानी और दस बजे साढ़े दस बजे भैया सो जाना है, टाइम से सोना है, क्योंकि साढ़े पाँच बजे उठ करके फिर आकर के वहाँ पर फिर लग जाना है ना, इसलिए टाइम से सोना पड़ेगा ना, ये नौकरी वालों का यही है भैया।
देखो, उपयुक्त सभी विवरण किसी कार्यसूची के लिए में आवश्यक नहीं हो सकते हैं। घरेलू गतिविधियों को इसे बाहर रखा जा सकता है केवल आधिकारिक मामलों में। ये कह रहे हैं कि जो हमने ये कार्यसूची बनाई है इसमें सिर्फ जो कार्यालय में काम हो हमें उन्हीं को रखना चाहिए, बल्कि जो घरेलू काम है इसे कार्यसूची से हमें बाहर कर देना चाहिए। ठीक है, जापान में अलग-अलग ढंग से चार्ट पैड स्किल ओनर पर कार्यों को, यानी जापान में अगर बात करें तो वहाँ पर अलग-अलग रंग से अलग-अलग चार्ट पैड पर, अ, कार्य को प्राथमिकता के अनुसार लिस्ट यानी बनाई जाती है। प्रत्येक रंग का महत्व एक विशेष अर्थ होता है। एक व्यक्ति से अपेक्षा की जाती है वह पहले कार्यसूची के सबसे महत्वपूर्ण कार्यों पर ध्यान करेगा। यानी जैसे अगर कोई कार्यसूची बनती है ना, उसमें सबसे महत्वपूर्ण काम हो उन्हीं के अनुसार काम किया जाता है। ठीक है, अब जैसे यहाँ पर हमने बात की अस्सी बीस सिद्धांत क्या है। ठीक है, अस्सी बीस सिद्धांत का मतलब होता है कि जो हमारे केवल बीस परसेंट समय के साथ जब महत्वपूर्ण हो, सबसे महत्वपूर्ण क्या, यानी सबसे, अ, क्या कह रहे हैं कि सबसे महत्वपूर्ण और सबसे महत्वपूर्ण ध्यान केंद्र के लिए तो हमें अस्सी प्रतिशत परिणाम निकलेगा। ठीक है, इसी प्रकार व्यवस्थित तरीके से उपयोग किए बिना हमें बीस परसेंट का अच्छी तरीके से नियोजित करना तो अस्सी प्रतिशत लाभ मिलेगा। यानी हमें काम करने के लिए हम क-, किस समय का काम, देखो अगर हम कोई काम हमें करना है भैया, अगर हमें कोई काम करना है, अगर उसे सही समय पर करेंगे तो उसका अस्सी परसेंट रिजल्ट निकलेगा। अगर हम कोई काम सही समय से नहीं करते हैं तो उसका जो रिजल्ट होगा वह बीस परसेंट निकलेगा या अपेक्षा से भी कम निकल सकता है। इसी बात को क्या है, अस्सी बीस सिद्धांत यही कहता है। अ, रिचर्ड कोच की दिलचस्प किताब लिविंग द अस्सी बीस में वह मानते हैं दृढ़ समय संब-, अ, प्रबंधन समय उद्देश्य होना चाहिए। काम कम, कम, कम काम करें, चिंता कम करें, अत्यधिक सफल हों और आनंद, यानी काम कम करें, चिंता कम करें, इसके लिए आते। इसी तरह से अस्सी बीस सिद्धांत में शोध, महत्वपूर्ण शोध इस बात को रेखांकित करता है कि बीस प्रतिशत परिणाम बीस परसेंट प्रयास आते हैं, यानी बीस परसेंट अगर प्रयास करोगे तो अस्सी परसेंट परिणाम निकलेगा। उदाहरण के लिए अस्सी परसेंट, अ, बिक्री तौर पर बीस प्रतिशत ग्राहक से होती है। महत्वपूर्ण यह है कि यह सिद्धांत केवल व्यवसायिक कार्यों तक ही सीमित नहीं बल्कि लोगों के निजी जीवन में भी बहुत ज़्यादा प्र-, यानी अस्सी बीस सिद्धांत केवल व्यवसाय में ही नहीं बल्कि हमारे आम जीवन में या निजी जीवन में भी क्या है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। इसलिए हमारे जीवन में भीड़ भाड़ वाले सामान्य ज्ञान की अनदेखी करने की आवश्यकता होगी। इसी प्रकार सफल धन, रिश्ते, अच्छे जीवन, आत्म परिवर्तन के लिए सारे होंगे। अस्सी बीस सिद्धांत का पालन करने से किसी भी तरह के असाधारण प्रयास के बिना असाधारण यानी यानी अस्सी बीस का अगर आप सिद्धांत लागू करोगे तो आप कोई भी काम को साधारण से साधारण काम को अच्छी तरीके से आप क्या कर लेंगे। इसी प्रकार हमारे समय में एक छोटा सा हिस्सा हमारे खुशी की तृप्ति को भी बचाता है। अस्सी बीस अस्सी बीस के कुछ नियम है, देखिए क्या है। सर्वश्रेष्ठ बीस प्रतिशत वाले कामों का चयन करें जो अस्सी प्रतिशत परिणाम दे, यानी ऐसे काम को सेलेक्ट करो भैया कि बीस परसेंट हमें काम करना पड़ेगा और अस्सी परसेंट रिजल्ट निकलेगा, ऐसे काम करना चाहिए। लोगों को ऐसे कार्य सौंपे जिन्हें वे पसंद करते हैं। भैया लोगों को भैया वही काम दो जो उनको पसंद हो, ठीक है। जैसे वह जो तुमको पसंद वही बात कहेंगे, तो जो तुमको हो पसंद वही काम देंगे, इस प्रकार से कर लो, ठीक है। आगे देखो, लोगों को ऐसे कार्य दे जो उनको भैया पसंद हो। संगठन के मजबूत बिंदुओं पर ध्यान देना, यानी संगठन में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उन पर ध्यान देना चाहिए। सबसे कठिन कार्य सबसे पहले करने, यानी जो हार्ड वर्क है उसको सबसे पहले कर लेना चाहिए, ठीक है। लक्ष्यों और उनकी प्राथमिकताओं को चुनने का समय दिया जाना, यानी लक्ष्य और प्राथमिकता उनको समय दो। आत्म सुशासन होना चाहिए भैया, काम को करने में एक डिसिप्लिन होना चाहिए, अनडिसिप्लिन नहीं रखना है, ठीक है। प्राथमिकता देनी चाहिए। अगली समय क्या है, प्राथमिकता। समय प्रबंधन की सबसे महत्वपूर्ण तकनीकी है प्राथमिकता तय करना, अर्थात कार्य को उनके महत्व और तात्कालिक अनुसार के अनुसार उन्हें वर्गीकृत करो। जो सबसे महत्वपूर्ण काम हो उसे हमसे सबसे पहले कर लें, यानी यहाँ पर प्राथमिकता देने का मतलब है जो हमारा सबसे जरूरी काम है उसको सबसे, जैसे अति आवश्यक, आवश्यक और महत्वपूर्ण, लेकिन आवश्यक लेकिन महत्वपूर्ण नहीं है, अनावश्यक, महत्वपूर्ण लेकिन अनावश्यक, ना तो महत्वपूर्ण है ना तो, यानी हमें सबसे पहले अति आवश्यक काम को करना चाहिए, फिर आवश्यक काम को करना चाहिए, फिर अनावश्यक कार्यों को करना, इस आधार पर, यानी जिसको जो काम जितना महत्वपूर्ण है महत्व के अनुसार, यानी मेरिट, यानी आप किसी काम को कर रहे हैं तो उसमें आप मेरिट के अनुसार वर्क को करें, यानी भैया महत्वपूर्णता, यानी कौन सबसे जरूरी है और कौन सा अभी होना चाहिए, उसके आधार पर हमें क्या करना चाहिए, कामों को करना। इसीलिए हमें सूची भी तैयार कर लेनी चाहिए। इसे जैसे इष्टम दृष्टिकोण क्या होता है, देखो इष्टम उत्कृष्टता, उत्कृष्टता का अर्थ होता है किसी के प्रदर्शन में निरंतर सुधार और वृद्धि होना, ठीक है। समय का सदुपयोग इस प्रकार किया जाना चाहिए कि उत्पादन में और गुणवत्ता में, देखो भैया हमें समय का प्रयोग ऐसे करना है, टाइम को ऐसे मैनेजमेंट करना है कि हम जो काम कर रहे हैं, ठीक है, हम जो काम कर रहे हैं हमारा प्रदर्शन भी अच्छा हो और हमारी गुणवत्ता में निरंतर सुधार भी होना चाहिए। हमें कार्य को ऐसे करना चाहिए कि हमारा समय भी काम लगे, हमारी गुणवत्ता भी सुधरे और हमारा वृद्धि यानी प्रोडक्शन भी हमारा बढ़े। कभी-कभी हम उत्कृष्टता में पूर्णतया के रूप में समझने की भूल करते हैं, यह सही नहीं। उत्कृष्टता एक व्यावसायिक उद्देश्य है, जब पूर्णतया में एक, एक आशावादी, एक आशावादी लक्ष्य जिसे हम समग्रता से प्राप्त नहीं कर सकते। दूसरे शब्दों में पूर्णतया गुणात्मक प्राप्ति का अंतिम, अंतिम अवस्था है, यह उत्कृष्टता का शिखर है, मानव प्रयास की उच्चतम अवस्था का प्रतिनिधित्व करता है। प्रत्येक मनुष्य में पूर्ण होने की जन्मजात इच्छा है, भले ही वह हमें पूर्णता नहीं पहुंचते हैं, लेकिन इसके लिए लक्ष्य बनाना होगा। देखो हमें किसी भी काम को करने के लिए पूरा लक्ष्य बनाना पड़ेगा भैया, आधे अधूरे लक्ष्य नहीं बनाना पड़ेगा, संपूर्ण लक्ष्य को बनाना पड़ेगा। यानी हम कार्य को ऐसे करें कि हमारी गुणवत्ता बढ़ती रहे, हमारी प्रोडक्ट सुधरता रहे और हमारे जो कार्यशीलता है वह भी बनी रहे, वह भी लगातार बढ़ती रहे। हालांकि पूर्णतया के मार्ग पर चलने में आने वाली कठिनाई को समझा जाना चाहिए। हो सकता है हमारे पास पूर्णतया प्राप्त या आवश्यक संसाधन ना हो, इसे हमें प्राप्त करने के लिए सर्वोच्चम तकनीकी को भी नहीं जाने देते हैं। इसी प्रकार पूर्णतया जो यहाँ पर बात की जाए, पूर्णतया का मतलब होता है कि हम किसी भी काम करने के लिए क्या करें, पूरा अच्छी तरीके से रणनीति बनाएं, अच्छी तरीके से कार्य योजना बनाएं और अच्छी तरीके से इन कार्य योजनाओं को हमें क्या करना चाहिए, करना। अगला, कार्य संपन्न करें, यानी कार्य को हमें कैसे शुरू करना चाहिए। देखो, जब हम किसी सक्षम या जिम्मेदार व्यक्ति को कोई महत्वपूर्ण कार्य सौंपे तो उसे अपेक्षा की जाती है वह कार्य को जल्दी से जल्दी, जैसे कोई महत्वपूर्ण व्यक्ति या स्किल्ड व्यक्ति है, अगर उसको काम दिया जाएगा तो सोचा जाएगा भैया ये काम को जल्दी कर लेगा, ठीक है। फिर भी जब कार्य जटिल प्रकृति के होते हैं तो जिम्मेदार व्यक्ति की ओर से उन्हें शुरू करने में हिचका, अगर काम कोई बहुत कठिन है, कोई जिम्मेदार भी व्यक्ति होगा ना, तो उसको भी शुरू करने में क्या करेगा, हिचकिचाहट, अरे आनाकानी करेगा भैया, इधर उधर करेगा। शायद उन्हें शुरू करने से पहले गंभीर तैयारी की ज़रूरत होती है। ऐसी स्थिति में कुछ समय प्रतीक्षा करें और प्रतीक्षा समय में उपयोग उचित संसाधनों के कार्य कार्यों को करना चाहिए, ठीक है। उसके लिए हमें इस कार्य दिवस यानी जहाँ पर छुट्टी हो, अनावश्यक आवश्यक हो, पर नियमित रूप से आवंटित किया जाना चाहिए, तब इसे कार्य करते रहना चाहिए और उन्हें संतोष रूप में समाप्त हो जाए। देखो, अगर किसी को काम करने में बहुत ज़्यादा जटिलता है या बहुत ज़्यादा मुश्किल है तो उसको काम करने से पहले हमें क्या करनी चाहिए, उसको उसकी तैयारी कर लें। यानी किसी को काम करने में अगर बहुत ज़्यादा जटिल है, बहुत ज़्यादा मुश्किल है, तो काम काम को करने से पहले हमें करना तैयारी करनी चाहिए। यानी काम किसी जटिल कार्यों को या मुश्किल कार्यों को काम करने से पहले हमें उस काम को करने कार्य की तैयारी कर लें, ठीक है। या सिंगल शॉट हैंडलिंग समय का सबसे बड़ा महत्वपूर्ण, या सिंगल शॉट हैंडलिंग का सबसे बड़ा महत्वपूर्ण काम है। किसी भी काम करने से पहले हम उसकी आ, क्या तैयारी करें। यदि कोई कार्य संवेग के साथ शुरू होता है और खंडन और निरंतरता भी रहती है तो समय पर समाप्त होने की संभावना। अगर कोई काम हम जल्दबाजी में करेंगे, बेतरतीबी से करेंगे, जल्दबाजी, देखो अगर कोई भी काम ना बिना तैयारी के साथ और जल्दबाजी में किया जाएगा तो समय समाप्त हो, यानी हम समय पर काम नहीं कर पाएंगे। जब भी संभव हो महत्वपूर्ण कार्यों को एक बार पूरा किया जाना चाहिए, अर्थात इसके परिचालन में कोई रुकावट नहीं। यानी अगर कोई महत्वपूर्ण काम हो तो हमें एक बार में ही कम काम कर लें, उसमें कोई रुकावट या समस्या नहीं आनी चाहिए, ठीक है। अगर कोई महत्व, इसी प्रकार कार्य निष्पादन प्रक्रिया में दो तकनीकें हैं। पहला एकीकृत एकीकृत रूप में करो, दूसरी प्रक्रिया विभाजित। यानी पहले अगर कोई काम करना है उसको इकट्ठा करके किया जा सकता है, या आप किसी, देखो अगर कोई काम कर रहे हो तो उसको एक साथ लेकर के भी कर सकते हो या अलग-अलग पार्ट में बांट करके भी हम काम को कर सकते हैं। इनमें से दोनों तकनीकों का उपयोग किया जाना चाहिए। यह कार्य के प्रकृति की मात्रा में कामों को करने में बताता है। समय का हिसाब किताब करना चाहिए। देखो अगर आप कोई काम कर रहे हो ना तो आपको समय का हिसाब किताब, यानी किसी भी काम को करने के लिए क्या बोला, समय का हिसाब किताब ये बताता है कि किसी भी काम को काम करने के लिए हमें टाइम मैनेजमेंट का, यानी किसी भी काम को कर रहे हो अगर उसके लिए समय निर्धारित किया जाना चाहिए, यानी समय का मापदंड होना चाहिए, समय को हमें अनुसार में ध्यान में, यानी समय जो टाइम है, देखो मान लीजिए आपको एक काम ए करना है तो उसके लिए पाँच मिनट लगेगा, काम बी करना है उसके लिए सात मिनट निर्धारित है, काम सी है उसके लिए सात मिनट है, काम डी है उसके लिए दस मिनट। यानी काम को करते समय उसका हमें समय का हिसाब किताब रखना चाहिए। जब कोई भी संस्थान हो, कोई व्यक्तिगत स्तर भी अगर हम कोई काम करते हैं तो उसके लिए भी हमें, आपने देखा ना कोई टीवी शो होता है, कोई टीवी में देखा होगा ना, अगर आधे घंटे का शो होगा तो आधे घंटे में ही काम हो जाएगा, अगर पंद्रह मिनट का सीरियल आएगा तो आधे घंटा। यानी मेरा कहने का मतलब है अगर कोई भी चीज़ है उसको समय का हिसाब किताब रखना बहुत ज़रूरी है। आपने कई सारी कंपनी जैसे न्यूज़ चैनल है, न्यूज़ चैनल में अगर एक घंटे का शो है तो एक घंटे में खत्म हो जाएगा, आधे घंटे का शो आधे घंटे में खत्म हो जाएगा। यानी इसका कहने का मतलब है समय का हिसाब किताब रखना समय प्रबंधन में बहुत ज़्यादा जरूरी है। इससे क्या होगा, हमारा कोई भी कार्य होगा सही समय पर समाप्त हो जाएगा। अगला क्या रहेगा, संगठित व स्व, यानी हमें किसी भी काम करने के लिए उसको स्व प्रबंधन यानी उसका स्वयं ही उसका प्रबंधन करना चाहिए और संगठित रूप में कार्यों को करना चाहिए। ठीक है, एक अच्छा टाइम मैनेज, मैनेज समय प्रबंधक सही काम की तैयारी करने से तरीके से आता है। वह काम की कला में महारता हासिल करने की कोशिश करता है और काम करने का सर्वोत्तम संभव तरीका खोजने का प्रयास। निसंदेह इसमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, लेकिन उतना ही समझदारी के साथ। यानी हमें कोई भी काम अगर करें तो समझदारी के साथ अगर काम करेंगे तो काम जल्दी से होगा। यानी मेहनत मेहनत कम लगे और काम जल्दी हो, इसके लिए हमें नई नई तरीके और नई नई चीज़ों को करना चाहिए जो आपको प्रबंधक जो होगा वो बताएगा। व्यस्त लोग खुश रहते हैं और हम अगर हम कुछ करना चाहते हैं तो सबसे पहले व्यक्ति व्यस्त व्यक्ति के पास जाना चाहिए। एक व्यस्त व्यक्ति यह नहीं दर्शाता है कि वह व्यस्त है। अव्यवस्थित लोग अति व्यस्त प्रतीत होते हैं और जबकि शांत और प्रभावशाली लोग व्यस्त होते हैं और चेहरे पर शांति दिखते हैं। देखो, जो व्यक्ति खाली बैठा है ना उससे काम मत करवाओ, क्योंकि खाली बैठा काम करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगे। जो बहुत काम कर रहा हो, जो बहुत व्यस्त व्यक्ति है, उसके पास अगर काम करवाओगे तो वो आपका क्या करेगा भैया, काम फटाफट कर देगा। इसी को यहाँ पर बताया जा रहा है, आप भी इसको अनुसरण कर सकते हैं। देखो क्या कह रहा हूँ कि मान लो कि जैसे मैं क्लास पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, क्लास पढ़ा रहा हूँ और लगातार मुझे एक दिन में चार या पांच क्लास पढ़ानी है, या चार पाँच पढ़ानी है। यहाँ पर तो वीडियो अकेले पढ़ाता हूँ, बाकी वैसे भी बच्चों को जब पढ़ाता हूँ, ठीक है, जैसे गूगल मीट पर मुझे पढ़ाना है, तो अगर मान लो अगर बीच में कोई बच्चा मेरे से कोई काम बोलता है कि भैया ये बता दो, या मान लो कि उसने कोई मैसेज कर दिया, तो वहाँ पर मैं क्या, बहुत बिजी शेड्यूल है मेरा, ठीक है, अगर वो मुझसे कुछ कहता है बिजी शेड्यूल में, तो मैं उसका कोई काम होगा तो मैं फटाफट कर दूंगा, तुरंत कर दूंगा, क्योंकि बाद में भूल जाऊंगा, बाद में कर नहीं पाऊंगा, क्योंकि मेरा शेड्यूल बहुत बिजी है। यही बताया जा रहा है भैया कि जो व्यक्ति व्यस्त है, जो व्यक्ति बिजी है, उनसे काम करवाओगे तो आपका काम जल्दी। जो जिसके पास कोई काम नहीं, आप मान लो कि मुझे कुछ नहीं करना होता, आप, आप मेरे से आके कुछ पूछोगे तो मैं आपको बड़ा घिसा पिटा जवाब दूंगा, बड़ा लेट रिप्लाई दूंगा। इस प्रकार की चीजें भी हो सकती हैं। इन्हीं चीजों को यहाँ पर बताया। प्रेरक कार्य संस्कृति, ठीक है, प्रेरक कार्य संस्कृति में देखिए क्या होता है। कार्य संस्कृति का तात्पर्य है कि प्रतिकर्मियों की दृष्टिकोण, मापदंड, आदतों और व्यवहार से है। समय के साथ एक संगठन में कार्य प्रदर्शन की संस्कृति विकसित होती है जो इसके कामकाज की विशेषता होती है। जब सुस्ती, समय पर नापाबंदी, शिथिलता, लाल फीताशाही, संगठन कार्य हस्तक्षेप हिरन के प्रतीत करना होता है। यह नकारात्मक कार्य संस्कृति, यानी कोई कोई संगठन भैया एक देखो, आपको एक जो कार्य स्थल है ना, आपकी जो कंपनी, आपका जो संगठन है, आपको वहाँ पर एक माहौल बनाना पड़ेगा, एक संस्कृति बनानी पड़ेगी कि वहाँ पर लोग सभी अच्छे हैं, सभी सही से काम करते हैं। ये ऐसा माहौल ना बने आपका संगठन के लिए, लोग ऐसा ना करें कि लोग सुस्त हैं, काम करते नहीं, आते जाते पता ही नहीं चलता। यानी आपको एक जो एटमॉस्फेयर है, एक अच्छा वातावरण बनाना पड़ेगा जहाँ पर सभी लोग समय पर काम करें। यानी आपको एक अच्छा वातावरण, एक अच्छा माहौल बनाना पड़ेगा, एक अच्छी अप्रोच बनानी पड़ेगी जहां पर सभी लोग अच्छे तरीके से, यानी एक प्रेरक, यानी कह सकते हैं कि उनको एनर्जी फुल एक संस्कृति बनानी पड़ेगी, ठीक है। देखो एक आशावादी दृष्टि और ध्येय होना चाहिए, ठीक है, एक आशावादी उनमें दृष्टि, बहुपरिभाषित लक्ष्य होने चाहिए, कर्मियों के स्पष्ट रूप से परिभाषित जिम्मेदारी होनी चाहिए भैया, दक्ष और प्रभावशीलता पर बल दिया जाए, रचनात्मक कार्यों को किया जाए, व्यक्तियों के लिए सम्मान हो, ग्राहक के लिए न, सुखी जनकन हो, प्रदर्शन से जुड़ी प्रेरणा, इस प्रकार की चीज़ों को अगर हम रखेंगे तो हमारे कंपनी में जो माहौल होगा वह सकारात्मक माहौल बनेगा। खुली बातचीत होनी चाहिए, प्रेरक नेतृत्व होना चाहिए, सराहनीय जलवायु होनी चाहिए, तनाव रहित वातावरण बनाया जाए भैया, चुनौतीपूर्ण कार्यों को समूह की भावना प्रेरणा हो, स्वास्थ्य नियोक्ता यानी कर्मचारियों का स्वास्थ्य अच्छा हो, इसके लिए भी हमें काम, यानी इन चीज़ों को अगर हम करेंगे तो हमारा जो कंपनी है, हमारा जो फैक्ट्री है, वहाँ पर एक सकारात्मक माहौल बनेगा, वहाँ पर सभी कर्मी खुश रहेंगे और सभी लोग टाइम से काम को करेंगे। यानी वहाँ पर इस प्रकार की चीज़ों को अगर अपनाएंगे तो एक अच्छा माहौल, एक अच्छा वातावरण बनेगा जहाँ पर सभी को अच्छा लगेगा, जो कर्मचारी भी होंगे वो खुश होकर के और अच्छे से वो कार्यों को करेंगे। यहाँ पर इसी प्रकार के, जैसे यहाँ पर कई सारी कंपनियों को, जैसे माइक्रोसॉफ्ट है, इंफोसिस है, टाटा है, विप्रो है, मोटर कंपनी है, सुजुकी है, सोना है, इस जो कंपनी है इनकी सफलता का परिणाम यह है कि इन्होंने अपने कंपनी के अंदर में एक अच्छा माहौल, एक अच्छा इन्वायरमेंट बना रखा है जहां पर कर्मचारी अच्छे से काम कर रहे हैं। यानी वहां पर एक प्रकार से अनुशासन उन्होंने हैंडल कर रखा है, जिससे क्या होती है कंपनियों की अगर बात करें तो ये टाइम से कामों को करें। यानी अन्य भी जितने भी विभाग हैं, सभी विभागों में अगर कार्य संस्कृति को अच्छा बनाया जाएगा तो काम सुव्यवस्थित प्रणाली, देखो हमें हमारा जो काम, जो कंपनी है, वहां पर एक प्रणाली बनाना पड़ेगा, एक तरीका बनाना, सुव्यवस्थित यानी वो प्रकार से यानी व्यवस्थित प्रणाली होगी, ठीक है। किसी भी काम करने के लिए कोई भी संगठन है, कोई भी सरकारी या गैर सरकारी संगठन है, तो वहां पर जो कार्य प्रणाली है वह अच्छी तरह से व्यवस्थित होनी चाहिए। यानी काम करने का एक तरीका होना चाहिए, काम करने का एक मेथड होना चाहिए, लोग आए जाए समय पर, काम अच्छे से करें, लंच व्यवहार अच्छे से करें। यानी किसी भी काम करने के लिए हमें एक प्रारूप बनाना पड़ेगा भैया, हर कार्य को करने के लिए एक प्रारूप, एक सांचा, एक कार्य प्रणाली होनी चाहिए, जिससे क्या होगा, हमारा समय प्रबंधन होगा। हम कोई भी काम करेंगे तो उस काम को हम समय से कर लेंगे और सही टाइम से हमारा कार्य पूरा हो जाएगा। उत्पादकता बढ़ाना के लिए क्या, देखो किसी काम को अगर सही ढंग से करेंगे तो उत्पादकता बढ़ाने के लिए हमें, यानी कोई प्रोडक्शन है, किसी चीज़ का उत्पादन किया जाता है अगर कंपनी फैक्ट्री में, तो उत्पादकता बढ़ाने के लिए देखो अनुसरण किए जाने वाले लक्ष्यों, लक्ष्यों और नीतियों पर हमेशा ध्यान रखना चाहिए। अगर हमारे जो लक्ष्य हैं, हमारी जो नीति है, उस पर ध्यान रखेंगे तो हमारी उत्पादकता बढ़ेगी। अपने और अपने अधीनस्थ के लिए दैनिक साप्ताहिक कार्य योजना बनाएं, यानी हमें काम करने के लिए डेली योजना बनानी चाहिए। हर रोज जांच करें क्या संगठन लक्ष्य, यानी हर रोज भैया देखो क्या जो हमने लक्ष्य निर्धारित किया वो लक्ष्य को मिलेगा। प्रक्रिया को भैया सरल बनाओ, यानी आसान बनाओ। सभी कर्मियों के कार्य का विवरण तैयार करो। कार्य अध्ययन का संचालन, यानी कार्य सही से हो रहा नहीं हो रहा इसका देखो। ऑन टाइम एंड यानी तरीके और प्रबंधन तकनीक का यूज, कुशलतापूर्वक निर्णय लेना चाहिए। बेकार और अप्रासंगिक जानकारियाँ दर्ज ना करें, यानी खराब जानकारी जो जरूरी है उसको मत लिखो। दस्तावेज बनाओ, यानी हर चीज़ को आपको क्या करना है, दस्तावेज यानी लिखना पढ़ना है। बड़े काम, बड़े कार्य और छोटे कामों के बीच में तोड़ करके विभाजित, यानी कामों को अलग-अलग पार्ट में डिवाइड करके अगर करोगे तो आपका काम जल्दी होगा। नियमित अनुवर्ती कार्रवाई करें, प्रतिक्रिया प्राप्त करें, यानी डेली पर हमें क्या कि आज क्या काम हुआ क्या काम नहीं हुआ, इसका डेली डेली उसका क्या करना चाहिए, देखना चाहिए। भैया अगर कंपनी में आपने किसी को काम सौंप रखा है वो डेली सही से काम हो रहा है, इसको देखना चाहिए। इस प्रकार से मेज और दरार साफ रखें, मेज और दरार भी हमें साफ रखते हैं, इससे भी होगा। प्रभाव प्रतिनिधि मंडल क्या होता है इसको देखिए। प्रभा-, प्रभावी प्रतिनिधि मंडल, फ्रांस के सम्राट नेपोलियन घोषणा करते हैं, मैं प्रतिनिधि, प्रतिनिधि मंडल के माध्यम से खुद को गुणा करता हूँ। वास्तव में एक अच्छा का, कार्यपालक अपनी टीम के सदस्यों की बुद्धिमानी और जिम्मेदारी, जिम्मेदारियाँ सौंपकर खुद ही खुद को गुण, गुणा कर सकता है। निसंदेह कुछ कार्य ऐसे होते हैं जिन्हें, जिन्हें शीर्ष व्यक्ति स्वयं में ही संलग्न होगा, फिर भी संगठन के विभिन्न सदस्यों को बड़ी संख्या में उचित कार्य सौंपे जा सकते हैं। जिम्मेदारियों का सौंपते समय कार्य देखो, कार्य की प्रकृति, कार्य की जटिलता, यानी अगर किसी कर्मी को काम दिया जा रहा है, कार्य की प्रकृति, कार्य की जटिलता के आधार पर दिया जाएगा। उस व्यक्ति की योग्यता जिसे, यानी उसी व्यक्ति को काम दिया जाएगा जो योग्य। देखो यहाँ पर बात की जा रही है कि कुछ ऐसे कार्य होंगे जिसको काम को करने के लिए जो संगठन का जो प्रबंधक होगा उसको स्वयं लगना पड़ेगा, उसको भी जिम्मेदारी उठानी पड़ेगी भैया, तभी कर्मचारी अच्छे से काम करेगा। ठीक है, क्या कह रहे हैं, अगर आप कोई कंपनी चलाते हैं, कोई फैक्ट्री चलाते हैं, तो आप सभी कार्यों को अपने कर्मियों के ऊपर डाल देंगे तो कोई काम में रुकावट भी आ सकती है। आपको भी उसमें इंटरेस्ट लेना पड़ेगा, कुछ कार्यों को आपको भी लगना पड़ेगा तभी कर्मचारी काम करे। यानी जो कंपनी का जो प्रबंधक है उसको भी उसमें काम करने में संलग्न होना पड़ेगा, उसको भी सम्मिलित होना पड़ेगा, तभी वहाँ पर बाकी लोग जो हैं वो पार्टिसिपेट करेंगे और अच्छे से कार्यों को करेंगे। यानी अन्य आपको भी उसमें क्या होना पड़ेगा, लगना, यानी प्रबंधक को भी अपने कार्यों और अधिकारों के साथ, जो जो कंपनी का मालिक है, जो प्रबंधक है, उसको भी अपना महत्वपूर्ण जिम्मेदारियां निभानी पड़ेंगी, तभी वहां पर जो काम होगा वह सही समय पर और सही ढंग से हो पाएगा। ठीक है, जैसे यहाँ पर एक टेबल बना दी गई भैया, समीक्षक है, फिर जटिलता है, लक्ष्यों का निर्णय लिया जाना, सहमत होना, चिंताओं और भावनाओं का सुझाव देना, स्पष्ट उद्देश्य है, कार्य को समझाने का, इस प्रकार की जो तकनीक है ना, इस प्रकार के हमें चीज़ें, यानी प्रतिनिधिमंडल को इस प्रकार से कामों को करना चाहिए।
अधीनस्थों के समय, नहीं जो हमारे अधीनस्थ हैं यानी जो हमारे सहकर्मी हैं, उनका भी हमें क्या करें, उनका भी समय प्रबंधन या टाइम मैनेजमेंट करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जो हमारे अधीनस्थ हैं, जो हमारे सहकर्मी हैं, जो हमारे कलीग्स हैं, उनके साथ भी हमारा समय प्रबंधन या हमारे साथ उनकी क्या होनी चाहिए, अच्छी बाउंडिंग होनी चाहिए, तभी हम किसी भी कार्य को सही समय पर कर पाएंगे। यानी अधीनस्थ के साथ यही बातें बताई गई हैं, ठीक है। कार्य अध्ययन का मतलब होता है किसी के काम को करने से पहले उसके बारे में हमें पूरी रिसर्च, पूरी शोध करनी चाहिए, यानी उसके बारे में पूरी जांच पड़ताल कर लेनी चाहिए। इसी को क्या बोला जाता है, कार्य अध्ययन बोला जाता है। कार्य अध्ययन में क्या होता है, किसी भी काम करने के लिए सुनिश्चित तकनीकी होनी चाहिए, यानी कौन सी तकनीकी अपनाई जाएगी, इसके लिए भी हमें पूरी रिसर्च करनी है। यानी काम को करने से पहले उसको अच्छी तरीके से क्या करने, योजना, किसी भी काम करने के करने से पहले हमें क्या योजनाएं बनानी चाहिए। देखो, आपको कोई भी कंपनी में काम करना है या व्यक्तिगत स्तर पर भी काम करना, काम को करने के लिए योजना, काम को कब किया जाएगा, कैसे किया जाएगा, किस तरह किया जाएगा, उसके लिए भी हमें एक योजना बनानी चाहिए, एक यो-, योजनाओं के आधार पर तैयार करना चाहिए, ठीक है। अगर इस प्रकार की योजनाओं को तैयार करेंगे तो हमारे लिए काफ़ी बेहतर होगा। नियम नियोजन करें, यानी काम को बनाते समय योजना हमारा नियोजन करेंगे तो हम योजना हमारी क्या रहेगी, सारी सफल रहेगी। यानी जैसे हम कोई योजना बनाएंगे तो हमें काम करेंगे, देखिए यहाँ पर जैसे हमने काम किया, फिर योजना बनी, फिर उसका फीडबैक कैसे काम करें, इस तरह जो कार्य प्रणाली होती है वो पूरी तरीके से चलती रहती है। लक्ष्य निर्धारित, यानी हमें काम को करने के लिए क्या करना चाहिए, लक्ष्य निर्धारित करने चाहिए उपलब्धियों के लिए। संरचनात्मक विकास और पुनर्गठन करना चाहिए, कार्यात्मक विविधीकरण करना चाहिए, मानव संसाधन तरीके हैं, वित्तीय योजना है, गुणवत्ता में सुधार है, ग्राहक संतुष्टि है। इन इस इन लक्ष्यों को पूरा करना जरूरी है। अगर इन लक्ष्यों को पूरा किया, विज्ञापन और ब्रांडिंग है, ग्राहक संतुष्ट है कि नहीं भैया, कि हमारा जो प्रोडक्ट है, हमारा प्रोडक्ट अच्छा है, गुणवत्ता सुधार है, वित्तीय योजना सही है कि नहीं है, मानव संसाधन प्रबंधन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, इन सारी चीज़ों को हमें क्या करना चाहिए, इनके इनको भी हमें ध्यान में रखना चाहिए। अगर यानी लक्ष्य निर्धारण में कौन-कौन सी उपलब्धि इनको प्राप्त करना जरूरी है, ठीक है। अगर हम इनको याद करेंगे, देखो जैसे यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए, प्रतिदिन के लक्ष्य निर्धारित करो, वीकली लक्ष्य निर्धारित करो, महीने के लक्ष्य बनाओ, तीन महीने पर लक्ष्य बनाओ, वार्षिक लक्ष्य बनाओ, पंचवर्षीय लक्ष्य बनाओ, दस वर्षीय लक्ष्य बनाओ और जीवन भर का भी लक्ष्य हमें बने। अगर इस प्रकार से हम लक्ष्यों को बनाएंगे तो हम अपने लक्ष्यों को, अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने में ज़्यादातर सफल होंगे। यानी हमें डेली के, मंथली के, वीकली के, थ्री मंथ के, सिक्स मंथ के, एक ईयर के, पाँच साल के, दस साल के, इनके आधार पे हमें लक्ष्यों को बनाएंगे। अगर इस आधार पे लक्ष्य बनाएंगे तो पदानुक्रम, लक्ष्यों का पदानुक्रम होना चाहिए। इस आधार पर लक्ष्य और अगर बनेगा तो हमारा जो काम होगा वह बेहतर और अच्छे। स्मार्ट लक्ष्य बनाना चाहिए, यानी कोई भी काम बने तो उसमें स्मार्ट तरीके से लक्ष्य बने, यानी समय कम लगे और हमारा काम पूरा हो जाए। यानी स्मार्ट लक्ष्य का मतलब होता है कि हम सम, कम, काम कम करें और हमारा काम पूरा हो जाए, यानी हमारा ऊर्जा कम लगे, एनर्जी कम लगे और काम पूरा हो जाए। यानी हमें स्मार्ट तरीके से या कह सकते हैं कि कुशल तरीके से हमें अपने लक्ष्यों को बनाना पड़ेगा ताकि हम अपने लक्ष्यों को कम समय में भी प्राप्त कर सकें। इस तरह से हमें जो संगठन है, जो कंपनी है, या अगर खुद भी लक्ष्य बना रहे हैं उसको भी करें। स्वप्रबंधन का मतलब होता है कि हमें सारी चीज़ें स्वयं ही मैनेज करनी चाहिए, स्वयं ही करनी चाहिए। देखो स्वप्रबंधन क्या होता है, अपनी इच्छा, अपनी इच्छित लक्ष्यों के बारे में स्पष्ट रहें, यानी आपने जो लक्ष्य बनाया वो पूरी तरीके से भैया स्पष्ट क्लियर होना चाहिए। समझे कि आदतों में बदलाव की प्रक्रिया कठिन है भैया, नई आदतों के प्रणाली के नई आदतों को अक्सर अभ्यास करें भैया। कोई भी अगर आपने खुद में भी बदलाव करना चाहिए, ठीक है। अगर आपको कोई काम आप सही से कर नहीं पाते हो, आपको ज़्यादा समय लगता है, तो स्वयं में भी बदलाव करेंगे तभी आप लक्ष्यों को प्राप्त कर पाएंगे। यानी स्व प्रबंधन, यानी हमें अपना खुद का भी मैनेज करना पड़ेगा तभी हम किसी भी काम को बेहतर ढंग से कर पाएंगे। यानी किसी भी काम को करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, बेहतर ढंग से करना। यहीं तक ये पूरा था ना। देखो स्व प्रबंधन का मतलब होता है कि हम अपनी नकारात्मक चीज़ों को छोड़ें, ठीक है, सकारात्मक, यानी हमें कोई नकारात्मक आदत है या हम समय से काम नहीं कर पाते हैं, हम आलसी हैं, या इसके लिए भी हमें क्या करना है, खुद पर काम करना पड़ेगा तभी हम समय प्रबंधन और टाइम मैनेजमेंट कर पाएंगे। यानी हमें खुद भी बदलना पड़ेगा, स्वयं को भी मैनेज करना जरूरी है। स्व प्रबंधन का मतलब होता है स्वयं को भी को भी हमें मैनेज करना चाहिए। जो व्यक्ति स्वयं को भैया मैनेज करेगा उसी के काम क्या होंगे, समय पर होंगे, टाइम पर होंगे, और वह काम को, किसी भी काम को सही समय पर और सही टाइम से वो भी व्यक्ति अपने सही काम को सही समय पर कर पाएंगे। यानी खुद को भी हमें मैनेज करोगे तभी आप समय प्रबंधन की जो तकनीकें हैं, देखो अगर मैं सही हूँगा, आलसी नहीं रहूँगा, या मेरे में आलसी, आलस, प्रमाद या देर से उठना, समय पर काम करना, इस प्रकार की अगर चीज़ें हैं, इन चीज़ों को हमें बदलना पड़ेगा, हमें खुद पर भी काम करना पड़ेगा, तब जा करके हम समय प्रबंधन कर पाएंगे, टाइम मैनेजमेंट कर पाएंगे, और सही से समय प्रबंधन होगा तो हमें किसी भी प्रकार का तनाव नहीं होगा। ये चैप्टर नंबर नाइन था, चैप्टर नंबर नाइन, नाइन मैंने लगभग आपको पूरा बता दिया है, इसमें कुछ बचा नहीं है, ठीक है। इसमें मैंने तो आपको लगभग पूरा बता दिया, इसमें कुछ बचा नहीं है। इस क्लास को आप कैसे लेके मुझे ज़रूर बताइएगा, और इस क्लास को अगर एक बार आप सुन लेंगे ना तो आपको पूरा समझ में आएगा। मैंने ईजी लैंग्वेज में और आसान तरीके से मैंने आपको समझाने का प्रयास किया। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।